हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टुम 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 कोकिंग फाय और आज हम बनाने जा रहे हैं चैनी की दाल के बहुत ही टेस्टी समोसे वह भी बच्जी हुई रोटियों के साथ तो चलिए देखते हैं कि हमने इसको कैसे बनाया है इसके लिए यहां पर एक पैन म हमने दो टेबल स्पून ओईल लिया है उसको गरम होने देंगे और इसमें एड करेंगे हम दो से तीन मीडियम साइज के ओनियन जो के हमने ओमलेट कर काट के रखे हैं और इसको हम सौते करेंगे हमें इसको ब्राउन नहीं करना है हलका सा जो ट्रांस्पेरेंट होता है बस आधा नहीं हो जाएगा तो हम इसमें एड कर देंगे 2-3 मिर्च और इसको एक से दो बार चला के हम इसमें डालेंगे आदा कप के खरीब चने की दाल जिसको हमने 1-2 गंटे भीगा दिया था और इसको हमने बोईल कर लिया है तो इसको भी हम राए कर लिए इसमें जो भी म में चंच पाउडर्च एजनागाव 1 ज़िवन पाई पाउडर्डे चंचyuवल यह चंच में और पैंब्सक्रामाल कि ओनड fantastнее अच्छे तक अच्छा ने लक्ष्ट मैं राइन करीव है और दो से तीन पिंच समझ लीजिए या एक से एक देड़ चमच के करीब पोदीना लिया है सुखा पोदीना जो कि हमने क्रश करके इसमें डाल दिया है तो यहाँ पर यह हमारी फिलिंग तयार हो चुकी है अब हम इसे ठंडा करें अब हम बनाएंगे सलरी जिसे हम जो समोसे रहेंगे उनको चिपकाएंगे तो इसके लिए यहाँ पर मैने एक टी स्पून आटा लिया है और एक से दौ टी स्पून वमने पानी एट किया है आप इसमें मैदा भी एट कर सकते हैं और आटा भी ले सकते हैं आप के ओपर किया है तो इनको आसे फोल्ड करके कार्न काट लेंगे के चोको कार में आजाएं तो हमने दोनों और जाइट के इस के म new Mor бол है आप हम इसको को लेंगे और इस तरफ कर लेंगगे है मिं तरफ से यह के जोड़ा तोड़ा इनको कट डोन हम इनको को या आड़े में कहड़े में दोनों साइट से क्तकर सकते हैं लेकिन इसका पाड ले रहे पर दो इतनी चोर्ड़ाइब्स पटी मिलएटे तो लें कि आपको कट करें के लिए थोड़ साव साव लेना थे साकनी साथ यहाँ पर आपकी रोटाइल्स and चार च Bentam जिससे हमारे पल समोसे बन जाएगे 12 समोसे इससे हमारे त्यार हो जाएगे तो अब हम हम इससे समोसे बनाना start करेंगे तो एक पटी लेकर हम इसका पहले ऐसे corner खुमाएंगे ऐसे करेंगे और इसको बस फोल्ड करते जाएगे इस तरह से और बीच में हम फिलिंग कर देंगे तो यह आप सलरी जहां जहां चाहें चिपका सकते हैं ताकि यह हमारे अच्छे से बाइंडिंग हो जाए और हमारे समोसे तलते टाइम खुलेना तो हम इसमें पहले फिलिंग भर लेंगे तो दो चमच के खरीब या देर चमच क करीब आपको जित्ता भी लगे आप उतनी फिलिंग भर सकते हैं और यहां पर हमें जो हमने यह बनाया था चिपकाने के लिए गम कह सकते हैं तो आप इससे इसको अच्छे से स्थिक कर लेंगे और अच्छे से हमको इसको लगाना है कोई कंजूसी नहीं करना है क्योंकि खुले हुए लग रहे हैं हम वहाँ पर यह लेई या सलरी हम इसको लगाके चिपका देंगे और यह हमारा समोसा बन त्यार हो गया है इसी तरह से हम सारे समोसे बना लेंगे यह देखिए आप इससे नीचे रखके भी इसको फोल कर सकते हैं इसली बन जाते हैं कोई मुश्क अब का देंगे यह थोड़ी सी पतली हो गए दूसरी मैंने जो बनाई थी वो थोड़ी थिक बनाई थी इसमें पानी थोड़ा सब्साइब तो आप उसमें आट ला लें ठीक है कोई दिखत नहीं इससे भी वैसे मेरे समोसे खुले नहीं है तो यह तरह से हमने सारे समोसे त पाएं और अगर आपके पास बहुत बड़ा पैन या बड़ी कड़ाई हो तो आप उसमें घटी जल सकते हैं इसको फ्राय होने में बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता है तीन से चार मिनट में यह अच्छे से फ्राय हो जाते हैं बस आप जब भी निकार लें तो यह चेक और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूल पास में लगे बैल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें जिससे आने वाली सभी मेरी वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिलें तो मिलते हैं अगली ऐसे ही किसी मज़दार सी र